तो भैया जी अगर आपका बजट है बीस हजार रुपये, आप ढूंढ रहे हैं अच्छा सा smartphone, चाहे कैमरा की बात करें, चाहे परफॉर्मेंस, चाहे डिस्प्ले, चाहे बिल्ड क्वालिटी, गेमिंग करनी है, फोटोग्राफी करनी है, कुछ भी करना है, तो भैया जी आज की वीडियो में बने रहिएगा। काफ़ी डिटेल रिव्यू, काफ़ी कुछ चेक करने के बाद ऐसे पांच बेहतरीन से फ़ोन बताने वाला हूँ आपको जो बीस हज़ार के अंदर आप अगर लेना चाहे तो बहुत ही अच्छे फोन रहेंगे आपके लिए। तो भैया जी शुरू करते हैं अपने पांचवें नंबर से। तो यहाँ पे दो फोन है पांचवें नंबर पे, redmi Note 10 Pro अगर आपको चाहिए एक कैमरा सेंट्रिक फोन और 4G phone आपको अगर चलेगा, और अगर आपको चाहिए एक 5G phone, camera भी ठीक ठाक सा हो, तो redmi Note 11T 5G एकदम नया नवेला फोन को आप ले सकते हैं। इसमें आपको MediaTek का Dimensity 810 5G processor मिलता है जो कि 6 नैनोमीटर पे बेस्ड है, तो बैटरी की कंजप्शन काफी बेटर होने वाली है। पांच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है 33 वॉट फास्ट चार्जिंग के साथ। 6.6 इंचेस की फुल एच डी प्लस 90 हर्ट्ज की आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले मिलती है, रिफ्रेश रेट 90 हर्ट्ज का, गेमिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी बढ़िया है। और 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है, तो यहाँ पे भी आप फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। 4K का ऑप्शन आपको बैक कैमरा, रियर कैमरा किसी में भी नहीं मिलने वाला। बाकी अगर और फीचर्स की बात करें तो डुअल स्पीकर मिलता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, three point five M M jack मिलता है, और इसका छह जीबी और एक सौ अट्ठाईस जीबी का वर्जन आपको साढ़े अठारह उन्नीस हजार में बड़े आराम से मिल जाएगा। तो फोर्थ फोन की बात करें तो यहाँ पर जिसको एक अच्छा कैमरा, अच्छी डिस्प्ले और एक अच्छा खासा 5G proof phone चाहिए तो moto g71 5g को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। 6.4 इंचेस की full HD plus AMOLED display मिलती है। रिफ्रेश रेट यहाँ पे नहीं बताया कंपनी ने, बट स्नैपड्रैगन 695 5G processor के साथ इसकी परफॉर्मेंस भी काफी बेहतरीन है और आपको इसमें 13 5G बैंड्स मिलते हैं। इसीलिए मैंने कहा कि 5G के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी बढ़िया फ्यूचर प्रूफ 5G phone है। 13 5G बैंड्स मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि 25, 30, 40 हज़ार के फ़ोन में नहीं मिलते हैं। तो 5G को लेके अगर आप कोई फ़ोन ढूंढ रहे हैं अच्छा कैमरा, अच्छा डिस्प्ले, तो ये फ़ोन काफ़ी बढ़िया है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है 33 वॉट फास्ट चार्जिंग के साथ। 16 मेगापिक्सल की पंच होल सेल्फी मिलती है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है, 3.5 एम एम जैक दिया गया है, सिंगल स्पीकर मिलता है और इसका छः जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी का वर्जन आपको भी मिल जाएगा बीस हज़ार उन्नीस हज़ार के आसपास। बाकी जो भी लिंक होगी, जो भी प्राइस होंगे, मैं सभी के बेस्ट डील आपको दे दूंगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। और एक रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए सब्सक्राइब, शेयर, लाइक जरूर कर सकते हैं। तो गाइज अब बात करते हैं टॉप थ्री फोन्स की। तो यहाँ पे थर्ड नंबर का फोन जिसको चाहिए गेमिंग की टॉप लेवल की परफॉर्मेंस और कैमरा भी ठीक ठाक सा, तो यहाँ पे आप iQOO z3 5G को चूज कर सकते हैं। परफॉर्मेंस वाइज स्नैपड्रैगन 768 5G processor मिलता है, काफ़ी पावरफुल फ्लैगशिप लेवल का प्रोसेसर है बीस हज़ार के प्राइस रेंज में, जो आपको गेमिंग में चाहे कोई सा भी आप गेम खेल सकते हैं, इसमें आपको एकदम मतलब नाराज तो नहीं करने वाला, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देगा। चौवालीस सौ एम एच की बैटरी मिलती है 55 वॉट फास्ट चार्जिंग के साथ। तो भैया जी चार्जिंग भी काफ़ी बढ़िया है, अगर गेमिंग खेलते खेलते आपका चार्जर भी कम हो जाए तो 55 वॉट की चार्जिंग मतलब आधे घंटे के अंदर आपका फ़ोन फुल चार्ज। 6.5 इंचेस की फुल एच डी प्लस 120 हर्ट्ज की डिस्प्ले मिलती है, आईपीएस एलसीडी पैनल है, एमोलेड नहीं है, बट गेमिंग के मामले में रिफ्रेश रेट ज़्यादा मैटर करता है बजाय आईपीएस और एमोलेड के। तो रिफ्रेश रेट गेमिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से नेक्स्ट लेवल का है। 64 मेगापिक्सल।
का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, फोर के रिकॉर्डिंग कर सकते हो बैक कैमरा से 60 एफपीएस पे, फ्रंट कैमरा से आप फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। और फीचर्स की बात करें तो सिंगल स्पीकर मिलता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है और 3.5 mm का जैक दिया गया है। तो भैया जिसका छः जी बी और एक सौ अट्ठाईस जी बी का वर्जन आप बीस हज़ार आपको एग्जैक्ट एकदम बीस हज़ार का मिलेगा। और अगर आप पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा पे कर सके तो इसका आप एट जी बी वाला वर्जन लेंगे अगर, तो परफॉर्मेंस और गेमिंग की पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आपको कोई फ़ोन चाहिए बड़ी रैम वाला तो iQOO Z3 5g आपके लिए बेस्ट चॉइस होगी परफॉर्मेंस और गेमिंग के मामले में। अब सेकंड फ़ोन की बात करें तो जिसको यहाँ पे एक बैलेंस फ़ोन चाहिए और हल्की सी गेमिंग भी करनी है, उसको मतलब थोड़ी बहुत गेमिंग ज़्यादा बढ़िया हो और सारी चीज़ें बैलेंस हो, तो Realme 8s 5g को आप ट्राई कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देने वाला है आपको। MediaTek Dimensity 810 5G processor मिलता है जो कि गेमिंग में आपको निराश नहीं करने वाला, इतनी मेरी गारंटी है, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देगा। 6.5 इंचेस की फुल एच डी प्लस 90 हर्ट्ज की डिस्प्ले मिलती है। गेमिंग के हिसाब से रिफ्रेश रेट ज़्यादा मैटर करता है, एमोलेड नहीं है तो उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। 64 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है, 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है और इसमें भी आप फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 30 एफपीएस पे फ्रंट कैमरा बैक कैमरा दोनों से। 5000 mAh की बैटरी मिलती है 33 वॉट फास्ट चार्जिंग के साथ। अदर फीचर्स की बात करें तो सिंगल स्पीकर मिलता है, 3.5 mm जैक मिलता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है और यहाँ पे ये फोन भी काफी बैलेंस और परफॉर्मेंस वाइज बढ़िया फोन है। छह जीबी और एक सौ अट्ठाईस जीबी का वर्जन आपको साढ़े सात, साढ़े सत्रह, अठारह हजार का मिल जाएगा। अगर फर्स्ट नंबर के फोन की बात करें तो Realme GT Master Edition।
अबे ये तो पच्चीस हज़ार का फ़ोन है बे, बीस हज़ार का कहाँ से हो गया?
हाँ हाँ मुझे पता है मेरे भाई कि ये चौबीस हज़ार का इसका एम आर पी है, बट ये तेरे को ऑफर में बाईस तेईस हज़ार का मिल जाएगा। अगर तेरे पास बीस हज़ार रुपये है ना तो दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा लगा के आप ये फ़ोन लीजिए। One of the best phone है पच्चीस हज़ार के प्राइस रेंज में। स्नैपड्रैगन 778 5G processor मिलता है। गेमिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस मिलने वाली है। 6.4 इंचेस की 120 हर्ट्ज की एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। गेमिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, मल्टीमीडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम टॉप नॉच लेवल की डिस्प्ले है। 64 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है। 32 मेगापिक्सल की सोनी का सेल्फी का सेंसर मिलता है, मतलब 32 मेगापिक्सल की सेल्फी, और इसमें आप 4K रिकॉर्डिंग कर सकते हैं 30 एफपीएस पे बैक कैमरा से, और फुल एचडी पे 60 एफपीएस का भी ऑप्शन मिलता है आपको। मतलब कैमरा वाइज भी ये फ़ोन काफ़ी बढ़िया है। सिंगल स्पीकर मिलता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया है, 4300 mAh की बैटरी मिलती है, 65 वॉट फास्ट चार्जिंग के साथ। और इसका आप छः जी बी और दो सौ छप्पन जी बी वाला वर्जन ले सकते हैं। ये आपको मैंने बताया चौबीस हज़ार की एम आर पी है, बाईस तेईस हज़ार का आपको मिल जाएगा। ऑफर का वेट कीजिए, सेल का वेट कीजिए, और थोड़ा टाइम अगर लगाएंगे तो भैया जी सब्र का फल आपके मीठा होगा। तो अब बात कर लेते हैं कंक्लूजन की, कौन सा फ़ोन एक्चुअली में बेस्ट है। देखिए ऐसा है कि अगर आप बीस हज़ार रुपये से ऊपर लगा सकते हैं तो मैंने बता दिया आपको Realme GT Master Edition ले लीजिए। अगर आप बीस हज़ार रुपये से ऊपर भैया फूटी कौड़ी चवन्नी नहीं लगाना चाहते हैं तो आप सुनिए, moto g71 5g आपके लिए बेस्ट रहेगा। बीस हज़ार के अंदर एक ऑलराउंडर फ़ोन है। परफॉर्मेंस चाहिए कोई बढ़िया परफॉर्मेंस और कैमरा भी ठीक ठाक, iQOO Z3 5g, मतलब दोनों फाइव जी फ़ोन है और दोनों में से आप कोई भी ले सकते हैं। और भैया जी अगर इस वीडियो में जानकारी मिली हो तो अब आप एक काम कीजिए, हमारे पे एहसान कीजिए, ऐसे हमारी और आपकी मुलाकातें बनाए रखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। जल्दी मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए मौज कीजिए, टाटा बाय बाय।